चारधाम यात्रा को सुगम बनाना मोधी सरकार के एजंडे में है पिछले कुछ सालों में उत्राखंड में इसका असर भी देखने को मिला है जूम 2013 की त्रासदी के बाद केदारनाथ पुनर निर्मान के जरिये मोधी सरकार ने उत्राखंड की आर्थिकी को नई ताकत दे दी है आपको बताते कि चारधाम यात्रा को लेकर डबल एंजिन सरकार के प्रयासों पर शधालों की रिकॉर्ड तादात कैसे खुद बगखुद मुहर लगा रही है ये रिपोर्ट के जरिया आपको दिखाते हैं प्याम मोदे का विजन जानदार नतीचे शानदार सुविधाई हुई आबाद शधालों की बढ़ी तादाद चारधाम यात्रा की दिक्कते हुई दूर बदल गई तस्वीर, खुशिया, भरपूर प्याम मोदे ने अपनी मजबूत इच्छा शक्ती से पिछले नौ सालों में वो सब करके दिखाया है जिसे पहले सोचना भी मुश्किल था देव फोमी उत्राखंड से तो प्याम मोदे का अलग ही लगाव है जारधाम यात्रा उनके मुख्य एजंडे में थी जिसका नतीज़ा है कि आज उत्राखंड में कभी बहुत कठनायों से पूरी होने वाली यात्रा बड़ी सुगंता के साथ पूरी की जा रही है ये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का ही विजन था जिसे देवभूमी उत्राखंड में देश और दुनिया के करोडों लोगों की आस्था है वहां रेल, रोड और हवाई सुविधाओं का इस तरह विस्तार किया जाए कि अपने इस्ट देवों का दर्शन करने आने वालों को किसी तरह के दिक्कतों का सामना ना करना पड़े इसलिए एक के बाद एक वो सारे काम करवाई गए जिन्होंने देवभूमी में यात्रा के पूरी तस्वीर बदल दी आईए आपको बताते हैं कि क्या क्या हुआ है 12,000 करोड से अथिकी औल वेदर रोट का निर्मान कार शुरू कराया 16,200 करोड की लागत से रिशिकेश कंड प्रियाग रेल लाइन प्रोजेक्ट शुरू कराया दिल्ली और देहरादून हरिद्वार के बीच नए हाईवी का निर्मान शुरू हुआ किदार्ना धाम की दर्शन के लिए हैली सेवा से बतली कहानी गौरी कुंड किदार्नाथ और गोविंद घाट हेमकुंड साहिब रोपवी का एलान